स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। चलिए शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न के साथ। प्रश्न था, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इस योजना का कार्यान्वयन पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय द्वारा किया गया है। दो, गरीबी रेखा से नीचे यानी बीपीएल जीवन यापन करने वाले परिवार की कोई भी वयस्क महिला उज्ज्वला योजना के तहत जमा मुक्त एलपीजी गैस कनेक्शन के लिए आवेदन कर सकती है। तीन, बीपीएल परिवारों की पहचान सामाजिक आर्थिक जाति जनगणना डेटा 2011 के माध्यम से की जाती है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही नहीं हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, इनमें से कोई भी नहीं। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना का कार्यान्वयन पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय द्वारा किया गया है, अतः कथन एक सही है। इस योजना के अंतर्गत बीपीएल परिवारों की वयस्क महिलाएं उज्ज्वला योजना के तहत जमा मुक्त एलपीजी गैस कनेक्शन के लिए आवेदन कर सकती हैं, अतः कथन दो सही है। बीपीएल परिवारों की पहचान सामाजिक आर्थिक जाति जनगणना डेटा 2011 के माध्यम से की जाती है, अतः कथन तीन सही है। अगला प्रश्न है, INSAT-1B के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह भारतीय राष्ट्रीय उपग्रह प्रणाली उपग्रहों का हिस्सा था जो पृथ्वी अवलोकन उपग्रहों की एक श्रृंखला है। दो, इसे नासा के कैनेडी अंतरिक्ष केंद्र से चैलेंजर अंतरिक्ष शटल द्वारा तैनात किया गया था। तीन, सात वर्ष बाद जुलाई 1990 में INSAT-1B को इनसैट वन डी से बदल दिया गया। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चलिए जानते हैं INSAT-1B के बारे में। यह भारतीय राष्ट्रीय उपग्रह प्रणाली उपग्रहों का हिस्सा था जो संचार उपग्रहों की एक श्रृंखला है, अतः कथन एक सही नहीं है। INSAT-1B का निर्माण फोर्ड एरोस्पेस द्वारा किया गया था और भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो द्वारा संचालित किया गया था। इसे नासा के कैनेडी अंतरिक्ष केंद्र से चैलेंजर अंतरिक्ष शटल द्वारा तैनात किया गया था, अतः कथन दो सही है। इनसैट वन ए अप्रैल उन्नीस सौ बयासी में इसरो द्वारा लॉन्च किया गया इनसैट श्रृंखला का पहला उपग्रह था, लेकिन कुछ तकनीकी खामियों के कारण इसे एक वर्ष बाद छोड़ना पड़ा।
जुलाई 1990 में सात वर्ष बाद INSAT-1B को इनसैट वन डी से बदल दिया गया, अतः कथन तीन सही है। अगला प्रश्न है, M.S Swaminathan के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, उन्हें हरित क्रांति में उनकी महत्वपूर्ण भूमिका के लिए व्यापक रूप से पहचाना गया, जिसने फसल उत्पादकता में उल्लेखनीय वृद्धि की और देश हेतु खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित की। स्वामीनाथन और नॉर्मन बोरलॉग ने उच्च उपज वाले गेहूं और चावल पर कार्य किया, जिसमें अर्धवामन गेहूं की किस्में भी शामिल हैं। तीन, उन्होंने पौधों की किस्मों और किसानों के अधिकार संरक्षण अधिनियम 2001 को विकसित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, सभी तीन। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। M.S Swaminathan को हरित क्रांति में उनकी महत्वपूर्ण भूमिका के लिए व्यापक रूप से पहचाना गया, जो भारतीय कृषि में एक परिवर्तनकारी चरण था। इसने फसल उत्पादकता में उल्लेखनीय वृद्धि की और राष्ट्र के लिए खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित की, अतः कथन एक सही है। इस परिवर्तन से फसल की पैदावार में उल्लेखनीय वृद्धि हुई, जिससे भारत खाद्य उत्पादन में आत्मनिर्भर हो गया और अकाल का खतरा टल गया। स्वामीनाथन और नॉर्मन बोरलॉग अर्धवामन गेहूं किस्मों सहित उच्च उपज वाले गेहूं और चावल पर कार्य किए, अतः कथन दो सही है। राष्ट्रीय किसान आयोग के अध्यक्ष के रूप में स्वामीनाथन रिपोर्ट ने कृषि संकट के कारणों की जांच की। उन्होंने पौधों की किस्मों और किसानों के अधिकार के संरक्षण अधिनियम 2001 को विकसित करने में प्रमुख भूमिका निभाई, अतः कथन तीन सही है। अगला प्रश्न है, Bharat Ratna के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह देश का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है और इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ चौवन में की गई थी। संविधान के अनुच्छेद अठारह एक के अनुसार पुरस्कार का उपयोग प्राप्तकर्ता के नाम के उपसर्ग या प्रत्यय के रूप में नहीं किया जा सकता है। तीन, पुरस्कार प्रदान किए जाने पर प्राप्तकर्ता को राष्ट्रपति द्वारा हस्ताक्षरित एक सनद, प्रमाण पत्र और एक पदक प्राप्त होता है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही नहीं हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, इनमें से कोई भी नहीं। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। Bharat Ratna देश का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है और इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ चौवन में की गई थी, अतः कथन एक सही है। यह पुरस्कार जाति, व्यवसाय, स्थिति या लिंग के भेदभाव के बिना उच्चतम क्रम की असाधारण सेवा या प्रदर्शन की मान्यता में प्रदान किया जाता है। संविधान के अनुच्छेद अठारह एक के अनुसार पुरस्कार का उपयोग प्राप्तकर्ता के नाम के उपसर्ग या प्रत्यय के रूप में नहीं किया जा सकता है, अतः कथन दो सही है। यह पुरस्कार मूल रूप से कला, साहित्य, विज्ञान और सार्वजनिक सेवाओं में उपलब्धियों तक सीमित था, लेकिन दिसंबर 2011 में सरकार ने मानव प्रयास के किसी भी क्षेत्र को शामिल करने के लिए मानदंडों का विस्तार किया।
पुरस्कार प्रदान किए जाने पर प्राप्तकर्ता को राष्ट्रपति द्वारा हस्ताक्षरित एक सनद, प्रमाण पत्र और एक पदक प्राप्त होता है, अतः कथन तीन सही है। अगला प्रश्न है, दिव्यांग व्यक्तियों के अधिकार यानी आरपीडब्ल्यूडी अधिनियम 2016 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह दिव्यांगता से पीड़ित लोगों के लिए सरकारी नौकरियों में आरक्षण की मात्रा को तीन प्रतिशत से बढ़ाकर चार प्रतिशत और उच्च शिक्षा संस्थानों में तीन प्रतिशत से बढ़ाकर पाँच प्रतिशत कर देता है। दो, छह से अठारह वर्ष की आयु के बीच बेंचमार्क दिव्यांगता वाले प्रत्येक बच्चे को मुफ्त शिक्षा का अधिकार होगा। तीन, एसिड अटैक पीड़ितों को आरपीडब्ल्यूडी अधिनियम 2016 के दायरे से बाहर रखा गया है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चलिए अब देखते हैं इसके विश्लेषण को। दिव्यांग व्यक्तियों के अधिकार यानी आरपीडब्ल्यूडी अधिनियम 2016 ने दिव्यांगों के लिए सरकारी नौकरियों में आरक्षण को तीन प्रतिशत से बढ़ाकर चार प्रतिशत और उच्च शिक्षा संस्थानों में तीन प्रतिशत से बढ़ाकर पाँच प्रतिशत कर दिया गया है। अतः कथन एक सही है। बेंचमार्क दिव्यांगता वाले 6 से 18 वर्ष की आयु के प्रत्येक बच्चे को मुफ्त शिक्षा का अधिकार है। अतः कथन दो सही है। आरपीडब्ल्यूडी अधिनियम 2016 द्वारा विकलांगता के प्रकार को सात से बढ़ाकर 21 कर दिया गया है। आरपीडब्ल्यूडी अधिनियम 2016 में मानसिक बीमारी, autism spectrum disorder, cerebral palsy, muscular dystrophy, chronic neurological बीमारियां, भाषा दिव्यांगता, थैलेसीमिया, हीमोफीलिया, सिकल सेल रोग, बहरा, अंधापन, एसिड अटैक पीड़ितों और पार्किंसंस रोग सहित कई दिव्यांगताएं शामिल हैं। अतः कथन तीन सही नहीं है। अगला प्रश्न है, महिला आरक्षण अधिनियम 2023 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, संविधान 106वां संशोधन अधिनियम 2023 लोकसभा, राज्यसभा और राज्य विधानसभाओं में महिलाओं के लिए सभी सीटों में से एक चौथाई सीटें आरक्षित करता है। दो, प्रत्येक परिसीमन प्रक्रिया के बाद महिलाओं के लिए आवंटित सीटों का चक्रण संसदीय कानून द्वारा नियंत्रित किया जाएगा। उपर्युक्त में से कितने कथन सही नहीं हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। संविधान 106वां संशोधन अधिनियम 2023 लोकसभा, राज्य विधानसभाओं और राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की विधानसभा में महिलाओं के लिए सभी सीटों में से एक तिहाई सीटें आरक्षित करता है। बता दें कि इसमें एससी और एसटी हेतु आरक्षित सीटें भी शामिल हैं, अतः कथन एक सही नहीं है।
आरक्षण अधिनियम के प्रारंभ होने के बाद आयोजित जनगणना के प्रकाशन के बाद प्रभावी होगा और संसदीय कार्यवाही द्वारा निर्धारित संभावित विस्तार के साथ पंद्रह वर्ष की अवधि तक चलेगा। प्रत्येक परिसीमन प्रक्रिया के बाद महिलाओं के लिए आवंटित सीटों का चक्रण संसदीय कानून द्वारा नियंत्रित किया जाएगा। अतः कथन दो सही है। अगला प्रश्न है, भारत संयुक्त अरब अमीरात संबंध के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, भारत और संयुक्त अरब अमीरात ने स्थानीय मुद्रा निपटान प्रणाली यानी एलसीएसएस स्थापित करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। दो, यह निर्यातकों और आयातकों को अपनी अपनी घरेलू मुद्राओं में भुगतान करने में सक्षम बनाएगा तथा I N R A E D विदेशी मुद्रा बाजार के विकास को सक्षम करेगा। तीन, दोनों देशों के केंद्रीय बैंकों ने भारत के यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस यानी यूपीआई को यूएई के इंस्टेंट पेमेंट प्लेटफॉर्म के साथ जोड़ने पर सहयोग करने के लिए हस्ताक्षर किए हैं। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी सभी तीन। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। भारत और संयुक्त अरब अमीरात यानी यूएई ने सीमा पार लेन देन के लिए भारतीय रुपए यानी आईएनआर और संयुक्त अरब अमीरात दिरहम यानी एईडी के उपयोग को बढ़ावा देने के लिए स्थानीय मुद्रा निपटान प्रणाली यानी एलसीएसएस स्थापित करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। अतः कथन एक सही है। यह निर्यातकों और आयातकों को अपनी अपनी घरेलू मुद्राओं में भुगतान करने में सक्षम बनाएगा और I N R A E D विदेशी मुद्रा बाजार के विकास को सक्षम करेगा। अतः कथन दो सही है। दोनों देशों के केंद्रीय बैंकों ने भारत के यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस यानी यूपीआई को यूएई के इंस्टेंट पेमेंट प्लेटफॉर्म यानी आईपीपी और रुपए स्विच तथा यूएई स्विच के साथ जोड़ने पर सहयोग करने के लिए हस्ताक्षर किए हैं। अतः कथन तीन सही है। अगला प्रश्न है, COP-28 जलवायु शिखर सम्मेलन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, सदस्य देश जलवायु परिवर्तन के प्रभावों से जूझ रहे देशों को मुआवजा देने के उद्देश्य से हानि और क्षति कोष को संचालित करने के लिए एक समझौते पर पहुंचे। दो, ग्लोबल रिवर सिटीज अलायंस को जल शक्ति मंत्रालय के तहत राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन द्वारा लॉन्च किया गया था। तीन, ग्रीन क्रेडिट पहल की अवधारणा स्वैच्छिक गृह समर्थक कार्यों को प्रोत्साहित करने के लिए एक तंत्र के रूप में की गई है। उपरोक्त में से कितने कथन सही नहीं है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, इनमें से कोई भी नहीं। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। COP-28 जलवायु शिखर सम्मेलन के सदस्य देश जलवायु परिवर्तन के प्रभावों से जूझ रहे देशों को मुआवजा देने के उद्देश्य से हानि और क्षति कोष को संचालित करने के लिए एक समझौते पर पहुंचे। अतः कथन एक सही है।
भारत सरकार के जल शक्ति मंत्रालय के तहत राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन के नेतृत्व में COP-28 में global river cities alliance launch किया गया था, अतः कथन दो सही है। ग्रीन क्रेडिट पहल की अवधारणा स्वैच्छिक गृह समर्थक कार्यों को प्रोत्साहित करने के लिए एक तंत्र के रूप में की गई है, अतः कथन तीन सही है। अगला प्रश्न है, निसार चरण दो परियोजना के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, निसार का लक्ष्य व्यापक क्षेत्रों के उच्च सटीकता वाले डेटा प्रदान करके पृथ्वी संसाधन के अवलोकन में क्रांति लाना है। दो, नासा और इसरो द्वारा संयुक्त रूप से वर्ष 2030 में लॉन्च किए जाने के लिए प्रस्तावित space borne synthetic aperture radar का विकास किया जा रहा है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही नहीं है या नहीं है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। NASA ISRO synthetic aperture radar NISAR चरण दो रडार डेटा के माध्यम से वन बायोमास और कार्बन अनुवीक्षण पर केंद्रित एक अत्याधुनिक अनुसंधान परियोजना है। हाल ही में Kerala University of Fisheries and Ocean Studies यानी के यू एफ ओ एस ने इस परियोजना में भाग लेने की घोषणा की है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन तथा निसार कार्यक्रम के प्रारंभिक चरण की सफलता के बाद इस सहयोग की घोषणा की गई है। पहला चरण विभिन्न क्षेत्रों में वन बायोमास की वास्तविक से जुड़े डेटा के मान्यीकरण पर केंद्रित था। नासा और इसरो द्वारा संयुक्त रूप से वर्ष 2024 में लॉन्च किए जाने के लिए प्रस्तावित space borne synthetic aperture radar का विकास किया जा रहा है। अतः कथन दो सही नहीं है। निसार का लक्ष्य व्यापक क्षेत्रों के अधिक सटीकता वाला डेटा प्रदान करके पृथ्वी संसाधन के अवलोकन में क्रांति लाना है। अतः कथन एक सही है। अगला प्रश्न है, शून्यकाल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, शून्यकाल एक भारतीय संसदीय नवाचार है और इसका उल्लेख संसदीय नियम पुस्तिका में नहीं किया गया है। दो, प्रश्नकाल और कार्यसूची के बीच के समय के अंतराल को शून्यकाल कहा जाता है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। शून्यकाल एक भारतीय संसदीय नवाचार है। संसदीय प्रक्रिया के नियम पुस्तिका में इसका उल्लेख नहीं है, अतः कथन एक सही है। इसके तहत सांसद बिना किसी पूर्व सूचना के किसी भी मामले को उठा सकते हैं। शून्यकाल प्रश्नकाल के तुरंत बाद शुरू होता है तथा दिन के कार्यक्रम की शुरुआत शुरू होने तक जारी रहता है। शून्यकाल प्रश्नकाल और दिन के कार्यक्रम की शुरुआत के बीच के अंतराल को दर्शाता है, अतः कथन दो सही है।
तो चलिए देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। Magh Bihu के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, Magh Bihu जिसे भोगाली बिहू या माघोर बिहू भी कहा जाता है, असम राज्य में मनाया जाने वाला फसल उत्सव है। दो, यह उत्सव अक्टूबर के महीने में आता है और कटाई के मौसम के अंत का प्रतीक है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही, शुक्रिया। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।